अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, आज हम बात करेंगे farm house में मिलने वाले जानवरों के बारे में। क्या आप तैयार हैं? बिल्कुल, आज हम लर्न कर रहे हैं कि वो जानवर जो पाले जाते हैं, पालतू जानवर कहलाते हैं और जो हमें बहुत सारे फ़ायदे देते हैं। तो चलिए सबसे पहले मिलते हैं, ये गाय है यानी काउ। काउ गाय को इंग्लिश में काउ कहते हैं और काउ मुँह मुँह करती हैं। तो अब हम देखते हैं कि काउ जो है वो कैसा जानवर है। ये बहुत ही मासूम सा जानवर है और अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया है, तुम्हारे लिए मवेशियों में भी एक सबक है और तुम उनके पेटों में मौजूद वो गोबर और खून के दरमियान में से खालिस दूध निकलता है जो तुम पीते हो। तो पहले ये चारा खाते हैं और उसके बाद ये हमें दूध देते हैं। तो पहले लोग हाथ से दूध निकालते थे, लेकिन आजकल मॉडर्न एज है तो आजकल जो है वो मशीनें आ गई हैं। तो जो बहुत बड़े फार्म्स होते हैं वो ऑटोमेटिक मशीनें लगा देते हैं और दूध जो है वो मशीनें निकालती हैं और वो एक ड्रम में इकट्ठा हो जाता है। तो उसके बाद हम अगले जानवर से मिलते हैं, इससे मिले। ये है भेड़, नरम रुई वाली फर होती है इसके ऊपर, इसको इंग्लिश में sheep कहते हैं। तो ये भी बहुत ही प्यारा जानवर है। Sheep जो है उसके ऊपर जो ऊन होती है उसको फार्मर जो है वो उतार लेता है, शेव कर लेता है और फिर उस ऊन से हमारे लिए खूबसूरत कपड़े बनते हैं, स्वेटर बनते हैं, जैकेट्स बनती हैं, जिससे अपने आप को हम सर्दियों में पहनते हैं और सर्दी से अपने आप को बचाते हैं। उसके बाद आए, ये है मुर्गी। मुर्गी को इंग्लिश में हेन कहते हैं और ये कुड़कुड़ कुड़ करती है और इसके बच्चे भी होते हैं। बच्चे जो हैं अंडों से निकलते हैं। मुर्गी जो है वो अंडे देती है और अंडों में से बच्चे निकलते हैं और फिर जो मुर्गी अंडे देती है, आप देखें अंडा एक बहुत अच्छा सोर्स है प्रोटीन का, इससे हमें विटामिन्स भी मिलते हैं, इसके अंदर न्यूट्रिशन होती है। मुर्गी के अंडे जो हैं उनको बहुत मुख्तलिफ़ तरीक़ों से इस्तेमाल किया जाता है। आप अपने नाश्ते में फ्राई अंडा खाते होंगे या ऑमलेट अंडा खाते होंगे, तो ये नाश्ता एक बेहतरीन नाश्ता होता है। लोग आमतौर पर इसे नाश्ते में इस्तेमाल करते हैं। उसके बाद इससे जो है वो मुख्तलिफ़ किस्म के केक और पेस्ट्रीज़ भी बनती हैं। इसको मशीन के ज़रिए बहुत ज़्यादा बीट करके बहुत ज़्यादा नरम बना लिया जाता है, फिर इसे अवन में बेक किया जाता है और ये जो है बड़ा मज़ेदार सॉफ्ट सा केक बन जाता है जिसको आप मज़े ले लेकर खाते हैं। इसके अलावा मुर्गी का गोश्त जो है वो टिक्के भी उसके बना के खाए जाते हैं। आपने अक्सर देखा होगा बाहर दुकानों पे पूरी मुर्गी भी रोस्ट की जाती है। तो मुख्तलिफ़ मुर्गी के गोश्त की डिशें बहुत आसानी से बनती हैं। और ये है घोड़ा, घोड़े को इंग्लिश में हॉर्स कहते हैं। तो आमतौर पे हॉर्स जो है वो भी farm पे पाए जाते हैं। आपको पता है कि जब पहले मोटर बाइक और साइकिलें नहीं होती थी तो हॉर्स को राइडिंग के लिए इस्तेमाल किया जाता था, एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए। और या तो अकेला सवार घोड़े पे बैठता था या फिर इसको एक बग्घी के आगे जोता जाता था और बग्घी में पीछे लोग होते थे। तो घोड़े जो हैं अब उसकी जगह गाड़ियों ने ले ली है। उसके बाद एक और farm animal से मिले, ये बतखें होती हैं। बतखों को इंग्लिश में डक्स कहते हैं। बतखें जो हैं वो पानी में भी तैरती हैं और खुश्की पे भी रहती हैं, पानी में चप-चप करती हैं। और बतखों के बच्चे जो हैं वो भी अंडों से निकलते हैं। कुछ लोग बतखों के अंडे खाते भी हैं, लेकिन ये साइज़ में बड़े होते हैं। तो उम्मीद है आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। आपने कितने सारे नए farm animals के नाम सीखे और आपने उनका तारुफ भी हासिल किया।